Welcome to all, आप सभी लोगों का स्वागत है NK Mittal Law Classes के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग जो बात करने वाले हैं वो बात करने वाले हैं Rectification of Error की। Rectification of Error होता क्या है, इसका क्या इम्पैक्ट पड़ता है हम लोगों के Accounts पे, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। इसके पार्ट टू में हम लोग जो बात करने वाले हैं वो उसकी बात करेंगे कि इसकी ट्रीटमेंट कैसे की जाती है। तो चलिए बिल्कुल व्यक्त गवाए बिना चीज़ों के साथ समझते हैं। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, प्लीज़ हम लोगों के सपोर्ट दिखाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सबसे पहले मैं अगर बात करता हूँ Error के लिए, तो Error आप लोगों के जो रहते हैं वो उस टाइप के Error होते हैं जो बुक कीपिंग Error होते हैं और जो ट्रायल बैलेंस से रिलेटेड Error होते हैं। अब वो सी बात है सर, जब मेरी जर्नल एंट्रीज या लेजर मेरा बन जाता है उसके बाद में मैं ट्रायल बैलेंस बनाता हूँ, तो ट्रायल बैलेंस मैं चेक करने के लिए बनाता हूँ, लेकिन ट्रायल बैलेंस बनाते समय भी हम गलतियाँ कर सकते हैं। तो आप लोगों का जो ये फर्स्ट पार्ट है ये आप लोगों का इंडिकेट कर रहा है ट्रायल बैलेंस से पहले की चीज़ को, और ये पार्ट आप लोगों का इंडिकेट कर रहा है ट्रायल बैलेंस के टाइम पे जो हम Error करते हैं। जो हम ट्रायल बैलेंस से पहले जो Error करते हैं उन्हें बुक कीपिंग Error कहते हैं। ये भी दो टाइप के रहेंगे, एक टाइप तो वो जिसका इफेक्ट ट्रायल बैलेंस पे नहीं पड़ेगा, मतलब सर वो कमियां आप ट्रायल बैलेंस के जरिए भी पता नहीं कर पाएंगे, यानी कि उसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा ट्रायल बैलेंस पे। दूसरा वो जिसकी वजह से ट्रायल बैलेंस नहीं मिलता है या उसका इफेक्ट पड़ता है। अब वो क्या रहती हैं तो पहले उसको समझ लेते हैं। सबसे पहले हम लोग ये समझते हैं वो कौन से Error होते हैं जिनका इफेक्ट नहीं पड़ता है। तो अगर किन एरर्स का इफेक्ट नहीं पड़ता है तो उनके नाम चार हैं, Error of Omission, Error of Commission, Error of Principle और कॉम्पनसेटरी। सर मतलब क्या हुआ इसका? Error of Omission का मतलब है भूल जाना। मान लीजिए, सपोज करिए आप लोगों के साथ में, अ, एक पर्सन था, उससे मैंने गुड्स खरीदा। अच्छा सर, हमने एक पर्सन से गुड्स खरीदा, माल खरीदा। अब सर जब आपने उससे माल खरीदा तो आपने उसकी ये एंट्री करी होगी, है ना, लेकिन मैंने उसकी कोई एंट्री ही नहीं करी। अब सीधी सी बात है, जब मैंने आप ये वाला इशू हुआ कि मैंने गुड्स जब परचेज करा है, अगर मैं उसकी एंट्री ही नहीं कर रहा हूँ अपनी बुक्स में, तो ना तो उसका जर्नल बनेगा ना उसका लेज़र बनेगा, और अगर वो चीज़ हुई नहीं तो उसका ट्रायल बैलेंस में भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो इसे Error of Omission बोलते हैं, भूल जाने वाली अशुद्धि। यानी कि सीधी सी बात है, कोई ट्रांजैक्शन तो हुआ लेकिन वो बुक्स में मेंशन ही नहीं हुआ, तो जब वो बुक्स में मेंशन ही नहीं हुआ तो उसका कोई असर भी नहीं पड़ेगा। सेकंड हम बात कर रहे थे Error of Commission. Error of Commission क्या होता है? Error of Comission का मतलब होता है रिकॉर्डिंग के टाइम पे होने वाले Error. मतलब सर, मतलब आप लोगों का ये था, जैसे मान लीजिए मैंने गुड्स परचेज करा तो मैंने गुड्स परचेज की एंट्री करी, लेकिन मैंने जिस चीज़ को डेबिट करना चाहिए उसको क्रेडिट और जिस चीज़ को क्रेडिट करना चाहिए उसको डेबिट कर दिया। तो इससे होगा क्या सर? इससे ये होगा, यहाँ पे अमाउंट तो चढ़ गया, ठीक है सर, लेकिन डेबिट और क्रेडिट फॉलोअप सही नहीं हुआ, तो वो Error कहलाते हैं Error of Omission. या फिर सर ऐसा भी हो सकता है आपने खरीदा तो पाँच हज़ार का गुड्स था, लेकिन आपने बुक्स में केवल पाँच सौ रुपये का गुड लिख दिया। आपने परचेज कितने का खरीदा था, पाँच हज़ार का, लेकिन आपने बुक में कितना लिख दिया कि वो पाँच सौ रुपये का है। तो अब सीधी सी बात है, मेरा पूरा ट्रांजेक्शन पाँच सौ रुपये पे चल रहा होगा, पाँच हज़ार रुपये पे नहीं। तो ये जो कहलाते हैं ये Error of Omission कहलाते हैं, नेग्लिजेंस या केयरलेस के कारण जो हम लोगों के होते हैं सर, यानी कि डेबिट करना था उसको क्रेडिट कर दिया और जिसको क्रेडिट करना था उसको डेबिट कर दिया, या मान लीजिए आपने अमाउंट गलत मेंशन कर दिया है, ये Error of Commission की एंट्री Error में काउंट करते हैं। इसके बाद मैं बात करता हूं तो Error of Principle होते हैं। अब सर Error of Principle क्या है? देखिए सीधी सी बात है, जब भी कोई ट्रांजेक्शन हो रहा है तो उसे उसी हेड में डालना चाहिए। यानी कि जैसे सपोज करिए मैंने मशीनरी परचेज करी, या मान लीजिए मैंने कुछ फर्नीचर परचेज करा, आप कुछ भी ले सकते हैं। तो अगर मैं फर्नीचर परचेज कर रहा हूँ तो मेरी एंट्री होगी फर्नीचर अकाउंट डेबिट, और अगर मैं उधार में परचेज कर रहा हूँ तो to purchase account. Okay okay sir. अब यहाँ पे मैंने फर्नीचर अकाउंट लिखने की जगह यहाँ पे मैंने लिख दिया सर आ, आ, आप लोगों का फर्नीचर अकाउंट की जगह यहाँ पे हम डाल देते हैं बिल्डिंग अकाउंट, कि बिल्डिंग के लिए तो आया होगा फर्नीचर। तो अब सर ये Error of Principle है, यहाँ पे डलना चाहिए उसे फर्नीचर अकाउंट के हेड में, लेकिन आप उसे बिल्डिंग हेड में दिखा रहे हैं, तो उससे फ़र्क तो कोई भी नहीं पड़ेगा, फ़र्क तो उससे कोई भी नहीं पड़ेगा, अमाउंट का ट्रांजैक्शन जितना है आप सही दिखा रहे हैं, ओके, फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन ये Error of Principle का है, उसे जिस हेड में डालना चाहिए आप उसमें नहीं डाल रहे। आपने मशीनरी परचेज करी लेकिन उसे रिपेयर के हेड में आपने डाल दिया, तो सर वो तो मशीनरी के हेड में डालना चाहिए, मशीनरी परचेज कर रहे हैं तो। तो जब कहने का मतलब ये है जिस हेड में वो चीज़ मेंशन होनी चाहिए आप उसे उसी हेड में मेंशन ना करके दूसरे हेड में मेंशन कर देते हैं, इससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। लेकिन दिक्कत सबसे बड़ी ये होती है कि जो हेड आपका डेबिट होना चाहिए आप उसे हेड को डेबिट ना करके एक नया हेड बना के उसे डेबिट या क्रेडिट कर रहे होते हैं, तो वो Error of Principle होता है कि सही खर्चा एक सही हेड में डलना चाहिए। इस बात को I hope मेरी बात आप लोगों को समझ में यहाँ पे आ रही होगी, ठीक है। चलिए इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ Complementary error क्या होते हैं। Complementary error होते हैं जो एक दूसरे की क्षतिपूर्ति कर देते हैं। मतलब सर, मतलब मैं समझाता हूँ बेटा, जैसे मान लो <clears throat> आपको कमीशन रिसीव हुआ था आ, राम से, ठीक है ना। अब आपको राम से कमीशन रिसीव हुआ या मान लीजिए रेंट रिसीव हुआ, तो आपने एंट्री करी सर रेंट मेरा को रिसीव हुआ तो rent account debit to mister Ram, ठीक है, राम से। अब ये आपको रिसीव हुआ है मान लो चार सौ रुपये का, ठीक है, और ठीक है सर ओके। अब इसके बाद में आप हुआ क्या, आपने आ, सर चार सौ रुपये का क्या करा, कमीशन दिया है किसको, <clears throat> मिस्टर राम को, तो राम डेबिट, या मान लीजिए मिस्टर सुरेश को दिया था, डजेंट मैटर है, कोई इसी को भी आप दे दीजिए, कोई फर्क नहीं यहाँ पे नहीं पड़ेगा, ठीक है। चलिए मिस्टर सुरेश को दिया आपने, आ, सर कितने का, चार सौ रुपये का आपने कमीशन दिया या डिस्काउंट दिया, आप कुछ भी ले लीजिए, चलिए डिस्काउंट ले लीजिए। अब दिक्कत ये है यहाँ पे मैंने राम की जगह सुरेश और सुरेश की जगह राम कर दिया, तो उससे कोई फ़र्क तो नहीं पड़ेगा। मतलब सर दिक्कत ये हो नीचे हो जाएगी यहाँ पे, जितना आपने डेबिट करा, मान लीजिए आपने कुछ कम डेबिट करा तो उतना ही आपने दूसरे में कम क्रेडिट कर दिया, ठीक है ना। इससे होगा क्या, वो चीज़ उतना ही असर आप लोगों का एक दूसरे से कंपनसेट कर लेती है। जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे 400 की जगह 40 लिख दिया होता, सपोज करिए 400 की जगह 40, अब सर 40 रुपये से मेरा क्रेडिट बैलेंस कम है और फिर इसमें भी 400 की जगह यहाँ पे 40 हो गया होगा, तो सीधी सी बात है अभी मेरा ट्रायल बैलेंस का बैलेंस क्या होगा, मिल जाएगा। क्षतिपूर्ति का शुद्धियाँ वो होती हैं कंपनसेटरी Error जहाँ पे एक Error खुद को दूसरे से पूरा कर लेता है। यानी कि अब मान लीजिए बाय मिस्टेक आपने किसी वैल्यू को कहीं पे डेबिट में कम कर दिया तो दूसरी साइड क्रेडिट में भी आपने बाय मिस्टेक उसी को उतने से ही कम कर दिया है, ठीक है ना। जितना अमाउंट आपने यहाँ पे कम करा बाय मिस्टेक आपने डेबिट क्रेडिट में कम करा, उतना ही अमाउंट आपने डेबिट में क्या कर दिया, कम कर दिया। तो सीधी सी बात है आपका डेबिट क्रेडिट का बैलेंस क्या होगा, मिल जाएगा। तो इससे मतलब ये रहता है, इस एक दूसरे को कंपनसेट कर लेती हैं, जितना भाई तुम्हारे में कम या ज़्यादा हुआ उतना ही मेरे में कम या ज़्यादा हो जाएगा, तो इसको बोलते हैं कंपनसेटरी Error. तो I hope so आप लोगों को ये चारों Error समझ में आ गए होंगे। Error of Omission मतलब भूल जाना। Error of Comission का मतलब क्या होता है सर, Error of Comission का मतलब ये होता है, मान लीजिए प्रॉपर्टी आपने पाँच हज़ार की खरीदी थी लेकिन आपने पाँच सौ रुपये की लिख दी, है ना। या फिर मान लीजिए आपको जिस चीज़ को क्रेडिट करना था आपने उसे डेबिट, और जिसको डेबिट करना था उसे आपने बाय मिस्टेक क्रेडिट कर दिया, ठीक है। या फिर Error of Principle, जिस हेड में जाना चाहिए आप उस हेड में नहीं कर रहे। कंपनसेटिंग Error वो होते हैं, मान लीजिए सर जितना अमाउंट डेबिट कम से हुआ उतना ही क्रेडिट भी कम से हो गया, मतलब एक Error एक दूसरे की गलती को क्या करता है सर, क्षतिपूर्ति कर देता है, इसे बोलते हैं हम लोग कंपनसेटरी Error. इस बात को ध्यान रखिएगा, ये सभी चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं जिससे आप लोगों का पार्ट क्लियर रहे। इसके अलावा वो कौन से Error हैं जिनका ट्रायल बैलेंस पे इफेक्ट पड़ता है, तो वो Error होते हैं, मान लीजिए आपने लेज़र में कैरी फॉरवर्ड करते समय टोटल गलत लिख दिया। अब सीधी सी बात है सर, लेज़र में जब आप टोटल यहाँ पे गलत लिख देंगे लेकिन दूसरी साइड का सही होगा तो वो ट्रायल बैलेंस नहीं मिलेगा। बैलेंस निकालने में आपने कोई गलती कर दी हो, रॉन्ग साइड में मेंशन एंट्री मेंशन कर दी हो, अब सीधी सी बात है रॉन्ग साइड में कर दी है अगर उसकी एंट्री तो दूसरा भी रॉन्ग साइड में हो जाता अगर, तो वो कंपनसेटरी हो जाता, मतलब जितना डेबिट होना था उतना ही क्रेडिट, लेकिन उतना क्रेडिट नहीं हुआ है, सीधा सा है, तो यानी कि फिर उसका असर पड़ेगा। जैसे मान लीजिए चालीस रुपये डेबिट हुए, अब चालीस ही क्या होते हैं, चालीस ही क्रेडिट हो जाते, तो सर उसका फिर फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अब अगर वो कंपनसेट नहीं करेगा तो ऑब्वियसली बात है उसका फ़र्क पड़ जाएगा किसमें, ट्रायल बैलेंस पे। या हो सकता है मान लीजिए कोई हेड जिसकी एंट्री आप ट्रायल बैलेंस में करना भूल जाएं, तो ये वो होते हैं जो ट्रायल बैलेंस पे इफेक्ट डालते हैं। सर वो कौन से Error होते हैं जो ट्रायल बैलेंस से रिलेटेड होते हैं? अब जब आप ट्रायल बैलेंस बना रहे हैं तो हो सकता है आप ट्रायल बैलेंस बनाने में भी गलती करें। आप लोग गलती से ट्रायल बैलेंस में जो सीट डेबिट होना चाहिए उसको आप गलती से क्रेडिट कर दें तो ट्रायल बैलेंस की दिक्कत आएगी। मतलब आपका जनरल और लेजर का पार्ट अब सही है, अब आप गलती कहाँ कर रहे हो ट्रायल बैलेंस बनाते समय, आपको इतनी समझ नहीं है किसको कहाँ पर डेबिट में रखना चाहिए किसको क्रेडिट में, रॉन्ग कैलकुलेशन कर ली, यानी कि हम लोगों का जो डिफरेंस के हिसाब से निकल रहा था वो हमने गलत चढ़ा दिया, ठीक है ना, रॉन्ग कॉलम में या रॉन्ग हेड में चढ़ा दिया, तो या फिर मान लीजिए हमने बुक्स से अमाउंट गलत लिख दिया, तो ये वो Error होते हैं जो ट्रायल बैलेंस पे इफेक्ट डालते हैं। इनके ट्रीटमेंट की बात हम लोग अपनी नेक्स्ट क्लास में करेंगे। तो I hope so ये चीज़ें आपके लिए हेल्प करेंगी, बहुत ध्यान रखिएगा चीज़ों के साथ में, और अच्छा लगे तो हमारे सेशन को प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार और सपोर्ट हमें दिखा दीजिएगा। Thank you, thank you so much आप सभी लोगों के प्यार और सपोर्ट के लिए।